आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है problem CVP relationship in equation form. जिस तरह हमने पिछली वीडियो के अंदर देखा था कि CVP Relationship क्या होता है, ये हमारे पास कॉस्ट वॉल्यूम प्रॉफिट Relationship होता है, यानी कि जिसके अंदर हम देख रहे होते हैं या डिटरमाइन ये यूज़ करते हैं to determine changes in cost and volume, यानी कि हमारे पास जो चेंज हो अगर कॉस्ट के अंदर या वॉल्यूम के अंदर नंबर ऑफ यूनिट्स जिसको हम वॉल्यूम कहते हैं, तो उसकी वजह से इन चेंज की वजह से कॉस्ट और नंबर ऑफ यूनिट की वजह से हमारे जो प्रॉफिट के ऊपर इफेक्ट आता है वो क्या आता है, वो देखने के लिए हम कॉस्ट वॉल्यूम प्रॉफिट एनालिसिस करते हैं। हमने एग्जांपल ली थी कि अगर कॉस्ट हमारे पास फाइव लाख रुपीज़ की वॉल्यूम है, यानी कि नंबर ऑफ यूनिट्स है, जिसको हमने सोफ़ा अज्यूम किया था सेवेंटी फाइव थाउजेंड, अगर हमारे पास सोफ़े के यूनिट है और प्रॉफिट है हमारा three ninety five thousand rupees का, तो हमने देखा था कि अगर हमारी कॉस्ट ये जो फाइव लाख है इससे कम या ज़्यादा हो जाए तो हमारे प्रॉफिट के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा, या हमारे पास ये वॉल्यूम है सेवेंटी फाइव थाउजेंड सोफ़ा है ये कम ज़्यादा हो जाए तो हमारे इस प्रॉफिट के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है। इसकी वजह, इसके अलावा हमने इस एग्जाम ये जो हमारी पिछली वीडियो थी उसके अंदर हमने ये इक्वेशन एक ड्राइव की थी जिसके अंदर हमने देखा था कि प्रॉफिट हमारे इक्वल होता है कि इसके number of units multiply by contribution minus fixed cost. Contribution के लिए हमने क्या किया था, सेल प्राइस में से वेरिएबल कॉस्ट को लेस किया था। ये हमारे पास पर यूनिट थी दो चीज़ें और फिक्स्ड कॉस्ट हमारे पास टोटल में थी। तो चलते हैं क्वेश्चन की तरफ और एक इसके ऊपर देखते हैं कि हमारे पास जब प्रॉब्लम हो CVP Relationship का, जब हमने Equation Form के अंदर करनी हो तो उसको किस तरीके से सॉल्व किया जाता है। क्वेश्चन है जी हमारे पास कि Aziz Industries is a manufacturer of plastic furniture, ये प्लास्टिक फर्नीचर बनाते हैं अजीज़ इंडस्ट्री, और information regarding one of its plastic chair, उसकी जो एक प्लास्टिक चेयर है उसके बारे में पर यूनिट के हिसाब से हमें इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है, अवेलेबल बिलो है जी। सेल होती है एक चेयर सेवन फिफ्टी की रुपीज़ के अंदर है। ये मटेरियल जो उसके लिए एक यूनिट के लिए लगता है या कॉस्ट है उसकी टू फिफ्टी की रुपीज़ की, लेबर वन फिफ्टी और वेरिएबल फैक्ट्री ओवरहेड जो है वो वन हंड्रेड रुपीज़ का एक प्लास्टिक की चेयर के ऊपर खर्च होता है। इसके अलावा उसने बताया कि जी it is estimated that sale demand for next period, ये एक मंथ हो सकता है, महीना हो सकता है जिसको महीना भी कह सकते हैं, या हमारे लिए ये एक ईयर हो सकता है, कुछ भी पीरियड हो सकता है। कि उसके लिए उसने कहा है कि period will be two twenty five hundred chairs, यानी कि उसके लिए जो सेल डिमांड होगी वो पच्चीस सौ चेयर्स होगी जो उसने बेचनी है। इसके अलावा उसने बताया कि जी सेल फोर्स को पे किया जाता है कमीशन कितना, फाइव परसेंट ऑफ सेल्स, मतलब कि जितनी भी सेल होगी उसका फाइव परसेंट जो है वो सेल फोर्स को कमीशन भी पे किया जाता है। And estimated fixed cost for the period to be allocated to this model of chair, यानी कि जिस मॉडल के चेयर की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं उसको जो फिक्स कॉस्ट एलोकेट की गई है वो थ्री लाख रुपीज़ की है। सेल मैनेजर का ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि अगर हम सेल प्राइस को रिड्यूस कर दें by rupees fifty तो sales can be increase by three fifty chairs. अगर पचास रुपये की कमी कर दी जाए सेल प्राइस के अंदर, यानी कि सेवन फिफ्टी के बजाय वो अगर सात सौ रुपये की एक चेयर बेची जाए तो सेल जो है वो इंक्रीज हो सकती है थ्री फिफ्टी चेयर से। मतलब कि अब टोटल सेल उसकी कितनी हो जाएगी, पहले वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड उसने कहा हुआ था, अब थ्री फिफ्टी जब एट अंदर इसके ऐड हो जाएंगी तो ये ट्वेंटी एट फाइव ज़ीरो यानी कि अट्ठाईस सौ पचास चेयर्स की जो है वो सेल्स हो सकती है। परचेज मैनेजर कह रहा है कि जी जो एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ मटेरियल जो इस मॉडल वाली चेयर के अंदर यूज़ होता है वो कॉस्ट इंक्रीज कर जाएगी रुपीज़ टेन पर चेयर के साथ, यानी कि पहले मटेरियल की कॉस्ट अगर दो सौ पचास रुपये थी तो अब दस रुपये से जब वो इंक्रीज़ कर जाएगी तो टोटल कॉस्ट उसकी हो जाएगी दो सौ साठ, यानी कि रुपीज़ टू सिक्सटी पर चेयर उसको वो मटेरियल का कॉस्ट पड़ेगी। रिक्वायरमेंट है जी डिटरमाइन करें effect of all above factor on the profit of Aziz limited. ये जो हमारे पास अजीज़ इंडस्ट्रीज़ है uh, इसके ऊपर जो प्रॉफिट के ऊपर फ़र्क पड़ेगा वो हमने बताना है। अब ये जो हमारे पास अजीज़ इंडस्ट्री है इसके प्रॉफिट के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा हमारे पास वो हमने करना है। उसके लिए हम चलते हैं क्वेश्चन के सोल्यूशन की तरफ और इस क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमें सबसे पहले प्रॉफिट फाइंड आउट करना पड़ेगा किसके लिए, ओल्ड जो हमारे पास डाटा अवेलेबल था, यानी कि जिसके अंदर ये वाले एस्टिमेट यानी ये वाले फैक्टर इंक्लूडेड नहीं थे कि जी प्राइस इंक्रीज या कम करने से हमारी जो है वो डिमांड इंक्रीज हो जाएगी। और इसके अलावा परचेज मैनेजर ने जो बताया कि जी टेन पर चेयर के साथ हमारी कॉस्ट इंक्रीज कर जाएगी, उसको छोड़ के उसके अलावा जो पुराना डाटा में अवेलेबल है यानी कि ओल्ड डाटा, उसके ऊपर हमने क्या करना है, सबसे पहले एस्टिमेट करना है कि हमारी जो है वो प्रॉफिट कितना आ रहा है। तो प्रॉफिट के लिए हमने जिस तरह यहाँ पे देखा था कि कंट्रीब्यूशन हमारे पास ले लेते हैं, उसको मल्टीप्लाई कर दें नंबर ऑफ यूनिट के साथ और माइनस कर देंगे उसमें से फिक्स कॉस्ट, तो हमारे पास प्रॉफिट आ जाएगा। इसी तरीके से हमने ओल्ड और न्यू जो हमारे पास डाटा अवेलेबल है उन दो को सामने रखते हुए हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब प्रॉफिट फाइंड करने के लिए हमें कंट्रीब्यूशन सबसे पहले निकालना पड़ेगा, जो हमारे पास ओल्ड डाटा अवेलेबल है उसको देखते हुए और न्यू मॉडल यानी कि जिसके अंदर हमारे पास चेंजेस इनकॉर्पोरेट हो चुकी होंगी उसको देखते हुए हमने क्या करना है कि जी कंट्रीब्यूशन फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ दे देते हैं कि हमारे पास कंट्रीब्यूशन पर यूनिट ओल्ड वाले मॉडल में कितना होगा और न्यू वाले में कितना होगा। सबसे पहले हम यहाँ पे जो डाटा अवेलेबल है उसको देखते हुए सेल्स, क्योंकि सेल्स में से जितनी भी वेरिएबल कॉस्ट है वो सारी लेस करेंगे तो हमारे पास कंट्रीब्यूशन आ जाएगा पर यूनिट का। तो सबसे पहले हम sale, material, labour, variable factory overhead और जो हमारे पास सेल्स का कमीशन है उसकी यहाँ पे हम सबसे पहले हेडिंग दे देते हैं और फिर देखते हैं कि हमारे पास क्या बनता है। ये हमने यहाँ पे रिकॉर्ड कर लिया। अब सेल प्राइस हमारे पास ओल्ड मॉडल वो जो कह रहा था कि अगर हम इसी मॉडल पे रहें तो हमारे पास 750 की सेल होगी। तो वो सबसे पहले हम रिकॉर्ड करते हैं 750 को। यहाँ पे हमारे पास ओल्ड मॉडल के अंदर 750 आ गई। मटेरियल हमारा कितना होना था, यही सारी इन्फॉर्मेशन हमारी होगी 250, 150 और 100 की, और सेल्स कमीशन 5% होगा किसका, सेल्स का। अगर एक चेयर के लिए फाइंड कर रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि हमें 750 रुपीज़ की एक चेयर बेच रहे हैं तो हमें उसको 5% लेना होगा 750 का, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, सेल्स कमीशन आ जाएगा एक चेयर के लिए पुराने मॉडल के अंदर रहते हुए। तो हम यहाँ पे इस सबको रिकॉर्ड कर लेते हैं। अब ये हमारे पास रिकॉर्ड हो गया है। अब हमने क्या देखना है कि जी न्यू मॉडल यानी कि जो चेंजेस हैं उसको इनकॉर्पोरेट करते हुए अगर से, सेल मैनेजर की बात मान ली जाए कि ठीक है हम सात सौ पचास रुपये के बजाय सात सौ रुपये की एक चेयर सेल करेंगे तो हमारी सेल्स होंगी वो थ्री फिफ्टी चेयर्स के साथ इंक्रीज़ कर जाएंगी। तो अब हम देख लेते हैं कि इसकी वजह से क्या फ़र्क पड़ता है कंट्रीब्यूशन मार्जिन के ऊपर, और then उसके बाद देखेंगे प्रॉफिट के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है। तो उसके लिए क्या होगा कि सिंपली हमें 750 की जो सेल प्राइस है इसको लेके जाना पड़ेगा 700 के ऊपर, और जो मटेरियल की कॉस्ट है वो क्योंकि इंक्रीज हो रही है, वो उसने बताया था पहले से परचेज मैनेजर ने कि इसकी कॉस्ट टेन रुपीज़ इंक्रीज कर जाएगी, तो वो हमारी हो जाएगी टू सिक्सटी रुपीज़। इसको भी रिकॉर्ड करते हैं। और इसके बाद हमारे पास क्या होगा कि सेल्स कमीशन हम जो पे कर रहे हैं वो फाइव परसेंट है सेल का, तो जब हमारे पास सेल हो जाएगी सेवन हंड्रेड रुपीज़ की तो हमें जो सेल कमीशन देना पड़ेगा वो सात सौ रुपये को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव परसेंट के साथ, तो वो हमारे पास आ जाएगा सेल्स का कमीशन। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे रिकॉर्ड कर लेते हैं। ये हमारे पास आ गया जी सेवन हंड्रेड हमारी न्यू सेल प्राइस पर चेयर, और ये टू सिक्सटी हमारे पास टेन रुपीज़ जो कॉस्ट इंक्रीज हुई मटेरियल की वो, और सेल कमीशन अब हमने लेना है सेवन हंड्रेड का फाइव परसेंट यानी seven hundred multiply by zero point zero five करेंगे तो वो हमारे पास थर्टी फाइव आ जाएगा। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि हमारा जो कंट्रीब्यूशन आ रहा है वो दोनों फॉर्म के अंदर कितना आ रहा है। अगर चेंजेस हों और उसके बाद एक में चेंजेस ना हो तो हमारे पास यहाँ पे आ रहा है ओल्ड में अगर हम सिर्फ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड चेयर्स को ही बेचने के लिए जाते हैं तो हमारे पास जो फ़र्क आ रहा है, और अगर हमने इस यहाँ पे मटेरियल की जो प्राइस है वो इंक्रीज़ नहीं की हुई तो हमारे पास टू ट्वेल्व का आ रहा है कंट्रीब्यूशन पर यूनिट का। और न्यू मॉडल में अगर हम कहते हैं कि हमने 2850 चेयर्स बेचनी है तो 700 हमारी सेलिंग प्राइस होगी, तो उस केस में हमारे पास कंट्रीब्यूशन आ रहा है one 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 double five यानी कि एक सौ पचपन रुपीज़ का। अब हमने क्या करना है, हमने प्रॉफिट फाइंड करना है और उसके लिए हमने कहा था कंट्रीब्यूशन माइनस फिक्स कॉस्ट। तो कंट्रीब्यूशन फाइंड करने के लिए हमें नंबर ऑफ यूनिट्स यानी नंबर ऑफ चेयर्स मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमारे पास जो कंट्रीब्यूशन पर यूनिट यहाँ पे आ रहे हैं ओल्ड मॉडल के लिए भी और न्यू मॉडल के लिए भी। तो सबसे पहले अगर हम ओल्ड मॉडल की बात करते हैं तो हम यहाँ पे इस तरीके से रिकॉर्ड करेंगे कि हमारे पास 2500 चेयर है, मल्टीप्लाई बाय एक चेयर से कमीशन 212 आ रहा है और हम माइनस कर देंगे इसमें से फिक्स कॉस्ट जो हमारे पास थ्री लाख रुपीज़ थी यहाँ पे उसने बताई हुई है। तो जब हम ये करते हैं तो हमारे पास इसका सोल्यूशन आता है। ओल्ड जो प्रॉफिट हमारे पास आ रहा है, अगर हम सिर्फ 2500 चेयर सेल करते हैं तो two lakh thirty thousand rupees हमारा प्रॉफिट आ रहा है। लेकिन अगर हम कहते हैं कि हमने 2850 चेयर सेल करनी है तो उस केस में हमारे पास जो टोटल यूनिट हो जाएंगे वो 2850 हो जाएंगे और कंट्रीब्यूशन जो उसके लिए हमें लेना पड़ेगा वो न्यू मॉडल को देखते हुए लेना पड़ेगा 155 का, तो वो हमने यहाँ पे ले लिया है। और इसमें से हमने माइनस करनी है फिक्स कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ा हुआ था, उसने हमें बताया हुआ नहीं था, तो वो हमने इसी तरीके से 3 लाख रुपीज़ ही ले लिया। जब इसको हम सॉल्व करते हैं तो इसका जो हमारे पास सोल्यूशन आता है वो हमारे पास आ जाता है जी 141750, यानी कि 1,41,750 रुपीज़ का। तो अब हमने यहाँ पे बेसिकली क्या देखना था कि हमने देखना था determine the effect of all above factor, जो हमारे पास यहाँ पे बताए गए थे कि जी 2500 चेयर्स के बजाय हमने 2850 चेयर्स, यानी कि अगर हमारे पास यूनिट में चेंज आ जाता है तो उसकी वजह से हमारे प्रॉफिट के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है, और इसके अलावा हमारी मटेरियल कॉस्ट इंक्रीज कर गई थी 10 रुपीज़ से, तो इसकी वजह से हमारे पास क्या फ़र्क पड़ा है, वो अगर हम इसी एक ही इसके अंदर देखते हैं तो हमारे पास जो चेंज आ रही है वो आ रही है डबल एट टू फाइव जीरो की, कि हमारे पास पहले जो प्रॉफिट था वो twenty two thirty thousand rupees का था, लेकिन अब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ one forty one seven fifty rupees का रह गया, यानी कि अट्ठासी सौ अट्ठासी हज़ार दो सौ पचास रुपये का हमारे पास प्रॉफिट कम हो गया, जो कि हमारे पास 88,250 रुपीज़ बनते हैं। तो इस तरीके से हमने ये देख लिया कि अगर हम चेंजेस को इनकॉर्पोरेट करते हैं तो फिर देखते हैं तो हमारा जो ओल्ड प्रॉफिट है वो कम हो जाता है 88,250 रुपीज़ से। तो इस तरह आज की इस वीडियो के अंदर हमने देखा कि जब भी हमारे पास CVP एनालिसिस को यूज़ करना हो या कॉस्ट वॉल्यूम प्रॉफिट रिलेशनशिप को यूज़ करना हो और उसके अंदर हमें डाटा दिया हुआ हो तो प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व किया जाता है।